हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? सभी को नमस्ते, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का हमारे सेशन में। आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं कोशिका की संरचना और उसके काम। इससे पहले के सेशन में हम काफ़ी कुछ डिस्कस कर चुके हैं। आ, कोशिका क्या है, यूकैरियोटिक प्रोकैरियोटिक सेल्स क्या होती हैं, वो सारी बातें हम कर चुके हैं। इस सेशन के अंदर हम डिस्कस करने वाले हैं कोशिका के अंदर कौन-कौन से ऑर्गन हैं, यानी कि cell organelles के बारे में डिस्कस करेंगे, कोशिकांग के बारे में डिस्कस करेंगे, उनको डिस्कवर किसने किया और हर एक का क्या अलग-अलग function है। जैसे हमारे बॉडी में बहुत सारे अंग हैं ना, वैसे ही एक छुटकू सी cell, एक छुटकू सी cell जिसको आप ऐसे नेकड आई से देख भी नहीं सकते हैं, जिसको आपको माइक्रोस्कोप से देखना होगा, उसके अंदर भी बहुत सारे ऑर्गन्स हैं जो उसके लिए काम करते हैं। तो आज हम यही जानेंगे कौन कैसा काम करेगा। ये सेशन आपके REET, CET और अनदर जितने भी एग्जाम्स हैं उन सभी के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट होने वाला है। अगर आप चाहते हैं कि biology आपका बहुत अच्छे से प्रिपेयर हो जाए तो आप इस क्लास को स्किप नहीं करिएगा और पूरा एंड तक देखिएगा। अच्छा लगता है तो लाइक और दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलना है। आप में से बहुत सारे बच्चे हैं जो सब्सक्राइब नहीं करते हैं, आते हैं चले जाते हैं, ऐसे मत क्या करो। बस क्या करना है, लाइक करना है और सब्सक्राइब करना है, बस इतना सा ही छोटा सा तो काम है जो आपको करना है। चलिए देखिएगा, तो हम यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं कोशिका की संरचना। इसमें हम लोगों ने लास्ट सेशन के अंदर डिस्कस किया था cell wall को हमने डिस्कस कर लिया था, कोशिका भित्ति। जिस प्रकार से हमारे घरों की दीवारें जो हैं वो हमें प्रोटेक्शन देती हैं, कोई भी आसानी से हमारे घर के अंदर नहीं घुस सकता है, वैसे ही क्या है कोशिका की जो सबसे बाहरी लेयर है उसे आप क्या कहते हैं, कोशिका भित्ति कहते हैं। उसे क्या कहा जाता है, cell wall कहा जाता है, जो यहाँ पे इस cell को प्रोटेक्शन प्रोवाइड करती है। आपको यहाँ पर छोटी सी बात ध्यान रखनी थी कि ये animal cell के अंदर नहीं होती है, यानी कि जंतु कोशिका में ये नहीं पाई जाती है और plant cell के अंदर ही ये प्रेजेंट होती है, यानी कि पादप कोशिका के अंदर होती है और जंतु कोशिका में ये अनुपस्थित होती है। उसके बाद में हमने डिस्कस किया cell membrane किसकी बनी होती है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। अभी तक हम लोग यही देखते थे कि पादप कोशिका में जो ये cell wall है, जो cell wall है वो सेलुलोज की बनी होती है, इतना तो पूछ लिया जाता है, बट आजकल REET के एग्जाम में थोड़ा और एडवांस पूछा जाता है, तो और स्पेसिफाई करके कि किस किस से मिलकर बनी होती है। ये तो था कि ज़्यादातर पार्ट सेलुलोज होता है, बट ध्यान रखिएगा सेलुलोज, हेमी सेलुलोज, पैक्टिन और प्रोटीन की बनी होती है, ठीक है। कवक कोशिका में काइटिन और हेमी सेलुलोज की बनी होती है। डन। अब हम चलेंगे यहाँ पर प्लाज्मा मेम्ब्रेन के बारे में। प्लाज्मा मेम्ब्रेन बोल दीजिए आप, इसको cell membrane बोल दीजिए, यानी प्लाज्मा झिल्ली बोल दीजिए, या आप इसको बोल सकते हैं कोशिका झिल्ली।
समझ गए? ठीक है, चलिए तो यहाँ पर ध्यान रखिएगा कि जैसे आपका ये आउटर लेयर है, इसे तो आप कहते हैं cell wall, इसे आप क्या कहते हैं, कोशिका भित्ति कहते हैं। इसके अंदर की, इसके अंदर की, इसके इनर जो आपका लेयर है उसे हम कहते हैं cell membrane. उसे आप क्या कहते हैं, उसे आप कहते हैं cell membrane, यानी कि आप उसे कोशिका झिल्ली कहते हैं। क्या कहते हैं, कोशिका झिल्ली कहते हैं। डन। अब यहाँ पर ना कोशिका झिल्ली क्या काम करती है, इसके अंदर बहुत सारा फ्लूइड है, इसके अंदर बहुत सारा द्रव भरा हुआ है और इसके अंदर ना बहुत सारे ऑर्गन्स हैं, जैसे कि माइटोकॉन्ड्रिया है, जैसे कि लाइसोसोम है, गोल्जिकाई है, उसके अलावा न्यूक्लियस है, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम है, बहुत सारे हैं। तो ध्यान रखिएगा इन सभी को प्रोटेक्शन प्रोवाइड करती है, कौन अंदर जा रहा है, कौन नहीं जा रहा है, कौन बाहर जा रहा है, इन सभी पे कंट्रोल करती है। हमारे घरों में गेट होता है ना, अब क्या होता है उसी के ज़रिए कोई आता है जाता है। तो ध्यान रखिएगा कि यहाँ पर cell membrane ये सभी चीज़ें कंट्रोल करती हैं। देखिएगा जंतु कोशिका में कोशिका द्रव, तो कोशिका में पाया जाने वाला ये जो फ्लूइड है इसे ही आप कहते हैं साइटोप्लाज्म, या इसे कहा जाता है कोशिका द्रव। तो इसकी सुरक्षा करने का काम करती है कोशिका झिल्ली। उसके बाद में किसकी बनी होती है, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ये वसा और प्रोटीन की बनी होती है। कई बार इसको दिया जाता है फॉस्फोलिपिड, क्योंकि लिपिड का मतलब वसा ही होता है, ऐसी वसा जिसके अंदर क्या है, फास्फोरस है, तो वसा और प्रोटीन की बनी होती है कौन, प्लाज्मा झिल्ली। <clears throat> डन। चलिए इसमें कुछ इंपॉर्टेंट बातें हैं जो आप ध्यान रखिएगा। प्लाज्मा झिल्ली अर्ध पारगम्य होती है, यानी कि सेमी परमिएबल होती है, यानी कुछ पदार्थों का आवागमन करती है, सभी का नहीं। कोशिका के अंदर जो कुछ ऑर्गन या कुछ एनर्जी वगैरह है या कुछ भी चीज़ें हैं वो अंदर या बाहर आ जा सकती हैं, सभी चीज़ें नहीं। तो उसको कंट्रोल करने का काम कौन करती है, प्लाज्मा झिल्ली। इसी वजह से हमने इसको बोला ये सेमी परमिएबल है, अर्ध पारगम्य है, आधी चीजें ही इधर उधर जा सकती हैं, सभी नहीं। इसी वजह से इसे वर्णात्मक पारगम्य भी बोला जाता है, यानी कि इसे हम सेलेक्टिव, इसे हम क्या बोलते हैं, सेलेक्टिव परमिएबल मेम्ब्रेन भी बोलते हैं। <clears throat> ठीक है, क्लियर। तो ध्यान रखिएगा, इसी वजह से हम इसे सेलेक्टिव या फिर हम इसे वर्णात्मक या चयनात्मक पारगम्य झिल्ली भी कहते हैं। इसके लचीले गुण के वजह से एक कोशिकीय जीव वातावरण से अपना भोजन ग्रहण करते हैं और ये प्रोसीजर कहलाता है एंडोसाइटोसिस कहलाता है। हमारे पास बहुत सारे ना यूनिसेलुलर हैं, यानी कि ऐसे जीव जिनमें सिर्फ एक ही कोशिका है और बस वो पूरा एक शर, एक जीव है, जैसे कि अमीबा, युगलिना वगैरह। तो ये क्या है, ये है एक कोशिकीय जीव। तो ये अपना भोजन बाहर से लेंगे और कैसे, अब जैसे कि बताया कि अंदर से कौन बाहर जा, अंदर से बाहर, बाहर से अंदर। इसको कौन कंट्रोल करता है? आपकी प्लाज्मा झिल्ली। तो जैसे ही अमीबा बाहर से खाना लेगी तो किस कोशिका, किस के, आ, किसके माध्यम से? ये प्लाज्मा झिल्ली के माध्यम से। और ध्यान रखिएगा, इसे बोला जाता है अमीबा में भोजन अधिग्रहण। ठीक है, ये अक्सर एग्जाम में पूछ लिया जाता है किसके माध्यम से होता है, प्लाज्मा झिल्ली के माध्यम से होता है। आई होप आप यहाँ पर समझ गए हैं। आगे चलते हैं, बात करेंगे केंद्रक बाबा के बारे में। अब केंद्रक क्या है? केंद्रक जैसे हमारे घर में मुखिया है, पापा होते हैं, दादा होते हैं, जो हमारे घर में मुखिया का रोल अदा करते हैं, पूरे घर को मैनेज करके चलते हैं, कहाँ पर क्या चीज़ें करनी है, अगर कहीं पे कुछ पैसा इन्वेस्ट करना है तो उनसे पूछा जाता है, घर में कोई बड़ी चीज़ आ रही है तो उनसे पूछा जाता है। तो बस आपको यहाँ पर ध्यान रखना है कि ये आपकी जो कोशिका है, कोशिका के बीच में एक क्या है, केंद्रक है। क्या है? केंद्रक है, न्यूक्लियस है, जो पूरी सेल को क्या करता है, कंट्रोल करता है। कोशिका के अंदर कोई भी ऑर्गन किस तरीके से काम कर रहा है, किसका क्या काम है, किसको किस तरीके से करना चाहिए, वो सभी चीज़ें केंद्रक ही कंट्रोल करता है। अब ध्यान रख लेना कि इसको डिस्कवर करने वाले थे रॉबर्ट ब्राउन। किसने इसको इस आ, यहाँ पे मैं हिंदी में लिख देती हूँ, खोज किसने करी थी। तो डिस्कवर का मतलब है खोज किसने करी थी। 1831 में रॉबर्ट ब्राउन के द्वारा खोज की गई थी। यहीं पर आरएनए और डीएनए होते हैं, क्योंकि ये आपका जो न्यूक्लियस है इसी के अंदर ही आपके आरएनए और डीएनए होते हैं। और आरएनए और डीएनए क्या है? ये हमारे जेनेटिक मटेरियल है, अनुवांशिक पदार्थ है। डीएनए है, आरएनए नहीं है। कोशिका का सबसे बड़ा भाग है और ध्यान रखिएगा इसे कोशिका का दिमाग भी कहते हैं। हमारी बॉडी में ब्रेन है जो हमारे बॉडी के जितने भी सिस्टम्स हैं उन सभी को कंट्रोल करता है। वैसे ही एज इट इज़ कोशिका में क्या होता है, केंद्रक होता है जो उसमें होने वाले सभी कामकाज को कंट्रोल करता है। डन। इसे कोशिका का मैनेजर भी कहते हैं। ऑब्वियसली अब जो किसी भी चीज़ को मैनेज करके चलेगा, कंट्रोल करके चलेगा, उसे हम मैनेजर बोलते हैं। जैसे होटल्स वगैरह में क्या होता है, पूरे होटल को मैनेज करना, स्टाफ वगैरह किस तरीके से काम कर रहा है, तो ये काम मैनेजर का होता है। वैसे ही हमारे यहाँ पर केंद्रक का है, तो इसे हम मैनेजर ऑफ द सेल भी कहते हैं। यहाँ से बच्चों क्वेश्चन बनने के चांसेस हैं, तो इसे आप अच्छे से ध्यान रखिएगा। अब हम यहाँ यहाँ पे आगे बात करते हैं केंद्रक झिल्ली के बारे में। ये जो केंद्रक बाबा देख रहे हो ना, इसी के चारों तरफ एक झिल्ली होती है। इसी के चारों तरफ क्या है, एक झिल्ली होती है जिसका नाम क्या है, केंद्रक झिल्ली है। इसका नाम क्या है, इसका नाम है केंद्रक झिल्ली, या आप इसे बोल सकते हैं न्यूक्लियस मेम्ब्रेन कह सकते हैं।
मैंने ना जब लास्ट सेशन में आपको दो सेल के टाइप करवाए थे, यूकैरियोटिक और प्रोकैरियोटिक, मैंने आपको ये चीज़ बताई थी जो प्रोकैरियोटिक हैं वो आदिम कोशिकाएं हैं, पहले की कोशिकाएं हैं, अच्छे से विकसित नहीं होती हैं, उनमें अंग अच्छे से विकसित नहीं होते हैं, उनके ऊपर झिल्लियां नहीं होती हैं। ठीक है, वो कैसी हैं? प्रोकैरियोटिक हैं, पहले की हैं। डन। हाँ जी, ठीक है, चलिए। उसके अलावा मैंने आपको ये बताया था प्रोकैरियोटिक और यूकैरियोटिक क्या है, वो सेल्स होती हैं प्रोकैरियोटिक में ना, जैसे कि ब्लू ग्रीन एल्गी, बैक्टीरिया, ये प्रोकैरियोटिक का एग्जाम्पल है। उसके अलावा अगर मैं बात करूँ यूकैरियोटिक, वे कोशिकाएं जो अच्छे से डेवलप्ड होती हैं, आज के टाइम की हैं, मॉडर्न है। जैसे हम लोग डेवलप्ड है ना, हमें सारी चीज़ें चाहिए, सारी फैसिलिटीज़ चाहिए और हम सब इनके बारे में जानते भी हैं, तो हम कैसे हैं, एक तरीके से यूकैरियोटिक हैं, ये समझने के लिए हैं। और वैसे भी animal cell, animal cell हो गया, plant cell है, ये सब प्रो यूकैरियोटिक के ही एग्जाम्पल हैं। इनमें अंग अच्छे से विकसित होते हैं और उनके ऊपर आवरण यानी कि झिल्लियाँ भी होती हैं। तो ध्यान रखिएगा इस तरीके का थोड़ा सा। अब मैं यहाँ पे थोड़ी सी बातें आपको बता देती हूँ। केंद्रक के चारों तरफ, केंद्रक के चारों तरफ एक परत रहती है जिसे हम केंद्रक झिल्ली कहते हैं, जिसे आप न्यूक्लियस मेम्ब्रेन कहते हैं। केंद्रक और कोशिका द्रव को अलग करने का काम करती है। आपके पास क्या है, केंद्रक है, इसके अंदर बहुत सारा द्रव भरा हुआ है और यहाँ पर इसी के ऊपर ही क्या है, इसकी झिल्ली है। तो ये क्या काम करती है, तो ध्यान रखिएगा केंद्रक और ये जो कोशिका द्रव है इसको अलग करने का काम करती है कौन, केंद्रक झिल्ली करती है। कोशिका द्रव और केंद्रक को हम क्या कहते हैं, जीव द्रव्य भी कहते हैं। ध्यान रखिएगा ये आपका जो ये आपका जो फ्लूइड है जिसे आप कोशिका द्रव कहते हैं, जिसे आप क्या बोलते हैं, कोशिका द्रव, जिसके अंदर ही हमारे कोशिका के सारे ऑर्गन होते हैं, जैसे माइटोकॉन्ड्रिया, लाइसोसोम, राइबोसोम, आगे सारी चीज़ें डिस्कस करेंगे। उसके अलावा यहाँ पर केंद्रक, इन दोनों को मिलाकर हम क्या कहते हैं, इन दोनों को मिलाकर हम कहते हैं जीव द्रव्य। क्या बोलते हैं, जीव द्रव्य कहते हैं, या इसे हम प्रोटोप्लाज्म कहते हैं। क्या बोलते हैं, प्रोटोप्लाज्म कहते हैं। ये ना अक्सर एग्जाम में पूछ लिया जाता है जीव द्रव्य क्या है, तो ध्यान रखना है जो आपका कोशिका द्रव है जिसके अंदर लगभग सारे ऑर्गन हैं और केंद्रक, इन दोनों को मिलाकर ही प्रोटोप्लाज्म कहा जाता है। जिन जीवों में केंद्रक झिल्ली नहीं पाई जाती है, अभी बताया, उसे प्रोकैरियोटिक कहते हैं, और जिनमें पाई जाती है उसे यूकैरियोटिक कहते हैं। तो जीवाणु और blue green algae, blue green जो एल्गी है, ध्यान रखिएगा ये आपके कैसे हैं, ये आपके प्रोकैरियोटिक हैं, इनके अलावा सभी यूकैरियोटिक हैं।
डन। नेक्स्ट देखो, यहाँ पर आपको इंग्लिश और हिंदी दोनों में ही स्लाइड्स मिल जाएंगी और ज़्यादातर वैसे भी इंग्लिश मीडियम वाले बच्चे हैं ना, उनको आसानी से समझ में आ जाएगा क्योंकि हम ज़्यादातर जो टर्म्स है वो इंग्लिश में यूज़ कर रहे हैं, ठीक है। और हिंदी वाले बच्चों आपको भी आ जाएगा, टेंशन नहीं लो। आगे चलते हैं साइटोप्लाज्म। बस आपको इतना ही काम करना है। अच्छा लग रहा है सेशन तो लाइक और सब्सक्राइब कर देना है बस, और लाइक ज़रूर करके जाया करो, अपना फीडबैक शेयर किया करो कि आपको क्लासेस कैसे लग रही हैं, क्योंकि आपके जो फीडबैक होते हैं ना उससे हमें मोटिवेशन मिलता है। सो प्लीज़ आप फीडबैक अपना ज़रूर शेयर किया करें कॉमेंट सेक्शन के अंदर। आगे चलते हैं साइटोप्लाज्म यानी कि कोशिका द्रव आपका, ये इसके अंदर जो भी फ्लूइड है इसे ही आप क्या बोलते हैं, कोशिका द्रव कहते हैं। इसकी खोज किसने करी थी? इसकी खोज करने वाले थे जे ई पुरकिंजे, अठारह सौ उनतालीस में की थी। कोशिका में पाया जाने वाला ट्रांसपेरेंट यानी कि पारदर्शी और चिपचिपा सा, यानी कि ये आपका थोड़ा सा विस्कस सा एक लिक्विड होता है और इसी के अंदर ही सेल ऑर्गन होते हैं, इसी के अंदर ही हमारे सारे कोशिकांग होते हैं। क्या होते हैं? कोशिकांग यानी कि कोशिका के अंग होते हैं। क्लियर? अब यहाँ से कुछ कुछ है जिनकी डिस्कवरी किसने की थी वो आपको याद रखना है, सबके याद रखने की ज़रूरत नहीं है, ऑलमोस्ट थोड़ा याद रख लीजिएगा, सन नहीं याद रह रहा है बट कोई बात नहीं। जैसे कि सेल को डिस्कवर कब किया था, या, या फिर अगर मैं कहूँ सेल डिवीज़न कब हुआ था, मतलब कब रॉबर्ट रुडोल्फ विर्चो ने इसके बारे में बताया था, या फिर केंद्रक, तो ये थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। बाकी आप बस इतना याद कर लीजिएगा किसको किसने डिस्कवर किया था। आ, सन याद रखना इतना ज़रूरी नहीं है क्योंकि ऑलरेडी बहुत कुछ हो जाता है, ठीक है। नेक्स्ट देखो, अब यहाँ पर हम डिस्कस करते हैं न्यूक्लियोप्लाज्म यानी कि केंद्रक द्रव्य। अब यहाँ पर ये आपका क्या है, कोशिका, ये केंद्रक, इसके अंदर भी एक फ्लूइड पाया जाता है जिसे कहा जाता है केंद्रक द्रव्य। मैंने आपको थोड़ी देर पहले ही बताया था, इसी के अंदर ही आपको क्या मिलते हैं, डीएनए और आरएनए देखने को मिलेंगे। और ये क्या है, जेनेटिक मटेरियल है, अनुवांशिक पदार्थ होते हैं। केंद्रक द्रव्य जो है कुछ थोड़ा एसिडिक नेचर का होता है क्योंकि उसके अंदर न्यूक्लिक एसिड वगैरह बहुत सारी चीज़ें होती हैं। जब आप यहाँ पर डीएनए और आरएनए को डिस्कस करोगे ना कि ये किसके बने होते हैं, तो आप वहाँ पर देखोगे न्यूक्लिक एसिड का जिक्र करोगे तो एसिड आ रहा है, तो इसी से ध्यान रखिएगा कि ये जो द्रव है वो होता है थोड़ा सा अम्लीय प्रकृति का, जिसे कहा जाता है केंद्रक सैप कहते हैं, सेंट्रोइड सैप कहा जाता है। डन। इसी में केंद्रिका और गुणसूत्र पाए जाते हैं और ये प्रोटीन, फास्फोरस और न्यूक्लिक एसिड के बने होते हैं। डन। डीएनए आरएनए, ये मैं आपको अलग से सेपरेट टॉपिक कराऊंगी। डीएनए आरएनए क्या है, कैसे बने होते हैं, इन दोनों के अंदर क्या डिफरेंट है, गुणसूत्र क्या है, वो सारी चीज़ें हम लोग नेक्स्ट सेशन में आपका देखेंगे। गुणसूत्र यानी कि क्या होता है, क्रोमोसोम्स। ओके, चलिए, तो ये कुछ हमारे ऑर्गन है, इसमें से हम धीरे धीरे वन बाय वन करके इसको डिस्कस कर रहे हैं। आगे चलते हैं माइटोकॉन्ड्रिया, जिसके बारे में आपने बचपन से क्या पढ़ा है, कोशिका का शक्ति गृह किसे कहते हैं। कोशिका का शक्ति गृह इतनी इतनी बार, पता नहीं कितनी बार हमने इस क्वेश्चन को किया है, मतलब हर बार हम इसको देखते हैं। बट अगर मैं कहना चाहूँ ना कि अब जो कंपटीशन का लेवल बढ़ा है तो अब आपसे क्वेश्चन ये नहीं पूछेगा कि कोशिका का शक्ति गृह किसे कहते हैं, अब पूछने का तरीका अलग हो जाएगा, वो मैं आपको यहाँ पर बताऊंगी। अब हम इसको पावर हाउस क्यों कहते हैं, देखिएगा, जैसे कि हमारे कोई भी बिजली घर है या जो भी हमारे जहाँ पे इलेक्ट्रिसिटी जनरेट होती है, जैसे सूरतगढ़ का थर्मल पावर प्लांट, तो वहाँ पे हम उसको क्या बोलते हैं, वो जिस क्या है पावर हाउस, क्योंकि वहाँ पे पावर या एनर्जी बन रही है, हम उसको बना रहे हैं, तो यानी कि एक फॉर्म से दूसरे फॉर्म में कन्वर्ट होता है, पर पर्टिकुलर उस जगह पे हम उसको कन्वर्ट कर रहे हैं पावर को। तो ध्यान रखिएगा, ऐसे ही हमारी कोशिका के अंदर भी जो माइटोकॉन्ड्रिया है उसमें ये सारी चीज़ें होती हैं, पावर या एनर्जी आपको मिलती है, इसी वजह से हम इसे पावर हाउस कहते हैं, इसी वजह से हम इसको पावर हाउस यानी कि शक्ति ग्रह कहते हैं। डन। अब सबसे पहले बात कर लेते हैं कौन ऐसे थे जिन्होंने इसको डिस्कवर किया, कौन किसने इसकी खोज करी थी। तो रिचर्ड अल्टमान ने इसको डिस्कवर किया, यानी कि खोज करी थी। जो चीज़ें ऑलरेडी प्रेजेंट होती हैं बट हम उसके बारे में नहीं जानते हैं तो उसको तो किया जाता है डिस्कवर, यानी कि उसकी खोज की जाती है। और जब एकदम से कोई नई चीज़ बनाई जाती है उसे हम कहते हैं इन्वेंशन या आविष्कार कहते हैं। ओके, चलिए, इसको नाम किसने दिया था, सीबेंडा, और सीबेंडा ने इसको क्या बोला था, माइटोकॉन्ड्रिया। एंड इसी का ही हिंदी में नाम क्या होता है, सूत्रकणिका। क्या होता है, सूत्रकणिका, इसका एक अनदर नेम है। चलिए, एब्सेंट किस में होता है, अब देखो मैंने आपको बताया था प्रोकैरियोटिक सेल जिसके अंदर ऑर्गन अच्छे से डेवलप ही नहीं होते हैं तो उनके अंदर माइटोकॉन्ड्रिया भी नहीं होगा। तो ध्यान रखिएगा ब्लू ग्रीन एल्गी और बैक्टीरिया, क्योंकि ये कैसी है, प्रोकैरियोटिक है, इनके अलावा सभी में ये प्रेजेंट होता है, मतलब उपस्थित होता है। संरचना की बात करते हैं, जूते के आकार का है, कोशिका का दूसरा सबसे बड़ा भाग। आपको कमेंट सेक्शन में बताना है कोशिका का सबसे बड़ा भाग कौन सा है, कोशिका का सबसे बड़ा भाग कौन सा है, ये आपको कमेंट सेक्शन में बताना है, ठीक है। चलिए, हालांकि मैं पहले बता चुकी हूँ, बस आप लोगों के लिए कि आप कितना ध्यान से पढ़ रहे हो। मैं चाहती हूँ कि अगर मैं मेहनत कर रही हूँ ना तो आप लोग भी उतनी, एटलीस्ट उतनी तो करो ना, क्योंकि ये जो क्लासेस हैं आप लोगों के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। हमने जब भी पहले के एग्जाम्स देखे हैं तो साइंस के जो क्वेश्चन हैं ऑलमोस्ट हमारी क्लास से बने हैं। बस वही है कि आपने क्लासेस अगर देखी ही नहीं है तो कैसे सही होंगे, तो उसके लिए आपको क्लासेस को कंटिन्यू करना होगा। ज़्यादा फालतू का तो हम कंटेंट करते नहीं हैं, लिमिटेड कंटेंट होगा, बट वो ऐसा आपका काम का होगा, कुछ नहीं कुछ भी फालतू में कुछ भी हम कर रहे हैं नहीं।
ठीक है, टाइम भी हमारे पास बहुत कम है, तो इसी वजह से हम ज़्यादा टाइम को वेस्ट भी नहीं करेंगे। और इसी वजह से मैं मोस्टली लाइव सेशंस भी नहीं ले रही हूँ, क्योंकि लाइव में क्या होता है कि बच्चे आ रहे हैं, हाय हेलो वगैरह, इसमें बहुत टाइम चला जाता है, जबकि दूसरे बच्चे जो रिकॉर्डेड देखते हैं उनको थोड़ा सा दिक्कत होती है। इसी वजह से मैं कोशिश करती हूँ कि रिकॉर्डेड ही रहें। अगर आप लाइव देखना चाहते हैं तो मुझे कॉमेंट सेक्शन में बताइएगा, तो हम लाइव ले लेंगे। ठीक है, तो ये जूते के आकार का ये जो आप शेप देख रहे हैं, इसी का ही नाम क्या है, माइटोकॉन्ड्रिया। इसके अंदर बहुत सारे ना अलग-अलग से शेप हैं। अब यहाँ से क्वेश्चन पूछ लिया जाता है मैट्रिक्स किसका पार्ट है, तो ध्यान रखिएगा माइटोकॉन्ड्रिया में मिलेगा। अंदर का ये जो भाग है इसे ही कहा जाता है मैट्रिक्स या अंतस्थ कहा जाता है। उसके अलावा ये जो आपको इसे घुमावदार सी संरचना दिख रही है, इसे क्या कहा जाता है, तो इसे कहा जाता है क्रिस्टी। इसे क्या कहा जाता है, इसे कहा जाता है क्रिस्टी कहा जाता है। ये बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है कि क्रिस्टी आपको कहाँ मिलेगा, कौन से कोशिकांग में मिलता है, तो ध्यान रखिएगा ये आपको माइटोकॉन्ड्रिया में देखने को मिलेगा। क्लियर? चलिए, माइटोकॉन्ड्रिया में कार्बनिक और अकार्बनिक यौगिकों का ऑक्सीकरण होता है और इसी के दौरान आपको एनर्जी मिलती है और ये एनर्जी आपको एटीपी की फॉर्म में मिलती है। एटीपी बोले तो एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट, बहुत बार एग्जाम में पूछा जाता है एटीपी का फुल फॉर्म, तो एटीपी का फुल फॉर्म है एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट और ये प्रोसीजर कहाँ पे होता है, माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर होता है। इसी वजह से हम इसको कोशिका का शक्ति ग्रह भी कहते हैं। अब बात आती है, अब आप बोलोगे कि मैम आप तो पहले बोल रहे थे कि ऐसा तो क्वेश्चन आएगा नहीं, अगर ऐसा नहीं तो फिर कैसा क्वेश्चन आएगा वो भी बता दो। चलिए उसे ही हम देखते हैं। मैंने आपको ये चीज़ बोली थी कि अब क्वेश्चन का जो तरीका है वो चेंज हो जाएगा क्योंकि कंपटीशन बहुत ज़्यादा है ऑब्वियसली, और हमें उसके अकॉर्डिंग चलना भी है। मैंने आपको ये बोला कि ये जो प्रोसीजर है वो कहाँ पे होता है, माइटोकॉन्ड्रिया में होता है। एक्चुअली ऑक्सीकरण क्या है, हम जो भी खाना खाते हैं ना वो सिंपल अवस्था में किस में कन्वर्ट हो जाता है, वो कन्वर्ट हो जाता है ग्लूकोज के अंदर। किस में बदल जाएगा, ग्लूकोज में बदल जाएगा। और हम जो कहते हैं ना हमें ऑक्सीजन चाहिए, हमें ऑक्सीजन की रिक्वायरमेंट है, अगर ऑक्सीजन हमें नहीं मिलेगी तो हमारा काम तमाम है। ऐसा क्यों हम कहते हैं? क्योंकि आप जो सांस के ज़रिए आपकी बॉडी में ऑक्सीजन जाती है उसका इस्तेमाल होता है इस फूड को ऑक्सीडाइज करने में, इस भोजन का ऑक्सीकरण करने में। तो जैसे ही यहाँ पर इसके साथ ऑक्सीजन आकर मिलेगी, इसको ऑक्सीडाइज या इसका ऑक्सीकरण कर देगी और ये बदल जाएगा, CO2 में बदलेगा, पानी बनाएगा और ढेर सारी यहाँ पर एनर्जी बना देगा। क्या बनाएगा? ढेर सारी यहाँ पर एनर्जी बना देगा। और हमें तो यही चाहिए होता है। ये जो प्रोसीजर है ना, ये आपके बॉडी में पूरा दिन होता रहता है, पूरा दिन चौबीसों घंटे चलता रहता है। इसी वजह से आपको यहाँ पर ऑक्सीजन की रिक्वायरमेंट होती है। अगर ऑक्सीजन आपकी बॉडी में नहीं जाती है तो तकलीफ होने लग जाती है। वो इसी वजह से होती है क्योंकि आपका ये काम रुक जाता है और आपको काम करने के लिए तो क्या चाहिए, हर टाइम एनर्जी चाहिए।
ऐसा थोड़ा है कि सिर्फ आप तो दो टाइम ही खाना खाते हैं और आपको एनर्जी पूरा दिन चाहिए होती है, क्योंकि यहाँ पर ये प्रोसीजर चलता रहता है। ठीक है, अब यहाँ पर आपको ध्यान रखना है, इस वाले प्रोसीजर को हम बोलते हैं सेल्यूलर रेस्पिरेशन। हम इसको क्या बोलते हैं? इसे आप कहते हैं सेल्यूलर रेस्पिरेशन, यानी कि आप इसे कहते हैं कोशिकीय श्वसन। ये जो प्रोसीजर है, ये जो प्रक्रिया है, ये होती है किसमें? माइटोकॉन्ड्रिया में होती है। किसमें होती है? माइटोकॉन्ड्रिया में होती है। और मैंने आपको अभी थोड़ी देर पहले ही बताया कि जो माइटोकॉन्ड्रिया है वो किसका भाग है, वो किस में उपस्थित है, तो ये कोशिका में उपस्थित है। इसी वजह से यहाँ पर, क्योंकि ना एक्चुअली रेस्पिरेशन का मतलब ही यही होता है, क्या होता है? ऑक्सीडेशन होना। अब आप बोलोगे कि मैम अच्छा, सांस लेना सांस छोड़ना, अभी तक तो हमने यही सोचा था कि श्वसन जो है वो यही होता है। नहीं, श्वसन का एक्चुअली मीनिंग यही होता है कि आपकी बॉडी में जो ऑक्सीजन आती है उसका इस्तेमाल करके फूड को ऑक्सीडाइज करना, भोजन का ऑक्सीकरण करना, जिससे आपको ऊर्जा मिले। ठीक है, और ये सारा जो फाइनल जो होता है जिससे आपको एनर्जी मिलती है, ये किसमें होता है? कोशिका में होता है। और इसी वजह से, इसी वजह से हम इसको क्या बोलते हैं? कोशिकीय श्वसन कहते हैं, सेलुलर रेस्पिरेशन कहते हैं। क्या यहाँ पे कोई डाउट या कोई दिक्कत हो तो मुझे कमेंट सेक्शन में बता दीजिएगा। ठीक है, आई होप ये समझ गए हैं। तो अब ये पूछा जाएगा कि कोशिकीय श्वसन कहाँ पर होता है? माइटोकॉन्ड्रिया में होता है। या माइटोकॉन्ड्रिया को हम पावर हाउस क्यों कहते हैं? क्योंकि यहाँ पर कोशिकीय श्वसन होता है। कैसे भी क्वेश्चन आपका पूछा जा सकता है। आगे चलते हैं लाइसोसोम। लाइसोसोम क्या है? बहुत इंपॉर्टेंट है। हमारे कोशिका में जो भी अगर कोई गंदगी आ जाती है उसको साफ करने का काम करता है। हमारी बॉडी में कोई ऐसा बैक्टीरिया, कोई जर्म वगैरह आ जाता है, कोई कीटाणु वगैरह आ जाता है तो उसको मारने का काम करता है कौन? लाइसोसोम। इसकी खोज किसने करी थी? डीड्यूव ने करी थी। इसका जो पीएच है वो होता है चार से पाँच होता है, सात से कम है तो इसी वजह से हम बोलेंगे ये कैसा होता है? अम्लीय प्रकृति का होता है। कैसा होता है? अम्लीय प्रकृति का होता है। हमारी लार में भी उपस्थित होता है। आप जब, मैं जब बोल रही हूँ या आप जब बोल रहे हैं, पता नहीं कितने सारे ढेरों बैक्टीरिया जर्म्स हमारे मुंह में जाते हैं, तो ऐसे तो हमें बीमार कर देंगे, बट हमारी लार में क्या होता है? लाइसोसोम होता है जो इनको ख़त्म कर देता है। उसके अलावा आप जब भी कभी खाना खाते हैं, कोई बासी खा लिया या कुछ देर तक रखा हुआ था, अब ऐसे ही खुला रखा हुआ था तो बहुत सारे जर्म्स बैक्टीरिया लग गए हैं, वो आपने खा लिया, तो उसके साथ भी जो भी जो भी हार्मफुल बैक्टीरिया वगैरह आता है, कोई भी हानिकारक जीवाणु या कीटाणु अगर आपके मुंह में आता है तो उसको ख़त्म करने का काम होता है लाइसोसोम का। उसके अलावा हमारी कोशिका में भी अगर कोई गंदगी या कोई वेस्टेज प्रोड्यूस हो रहा है, कोई अपशिष्ट बन रहा है, उसे ख़त्म करने का काम भी किसका होता है? लाइसोसोम का होता है।
कोशिका के टूटे फूटे भागों और अपशिष्ट पदार्थों को पाचित करके डाइजेस्ट कर लेगा और कोशिका को साफ करने का काम करता है। कौन? लाइसोसोम करेगा। लाइसोसोम को आत्महत्या की थैली कहते हैं क्योंकि ये कोशिका उपापचय में व्यवधान के कारण फटने पर अपनी ही कोशिकाओं को पाचित कर देता है। यहाँ पे ध्यान रखिएगा, जैसे ही कोशिका में क्या होता है, मेटाबॉलिज्म का प्रोसेस होता है, अगर उसमें कुछ गड़बड़ हो गई तो ये क्या करने लग जाएगा, ये बहुत ज़्यादा हाईली एक्टिवेट हो जाएगा, समझ नहीं पाएगा और क्या रहेगा, और जैसे ही व्यवधान या कोई भी रुकावट आती है तो ये खुद की ही सेल्स को डाइजेस्ट करने लग जाता है और अपनी ही कोशिकाओं को ख़त्म करने लग जाएगा और उसे ही आप क्या कहते हैं, इसी वजह से अगर ख़त्म करने लग जाएगा तो मतलब खुद को ही मार रहा है, इसी वजह से हम इसे आत्महत्या की थैली बोलते हैं या हम इसे सुसाइडल बैग ऑफ सेल कहते हैं। क्या बोलते हैं? सुसाइडल बैग ऑफ सेल कहते हैं। तो ये थोड़ा सा आप यहाँ पर ध्यान रखिएगा, किसे कहा जाता है? लाइसोसोम को कहा जाता है। अब क्यों? क्योंकि इसके अंदर क्या होते हैं? हाइड्रोलिटिक एंजाइम्स होते हैं। क्या होते हैं? हाइड्रोलिटिक एंजाइम्स होते हैं जो ये अपने आप को बहुत ज़्यादा हाईली एक्टिवेट कर देते हैं, बोलेंगे जल अपघटनीय एंजाइम्स। तभी तो जैसे ही मेटाबॉलिज्म प्रोसेस में कुछ गड़बड़ होगी तो ये क्या करेगा, तो ये अपने आप को ही डाइजेस्ट करने लग जाएगा क्योंकि ये बहुत ज़्यादा एक्टिवेट हो जाएंगे। बाहर से आए हुए हानिकारक जीवाणु को ख़त्म करता है, अभी थोड़ी देर पहले ही बताया। बेकार और मृत मृत प्राय कोशिकाएं, कई बार होता है ना कि हमारे जैसे जैसे नई सेल्स बनती हैं दूसरी सेल्स डेड भी तो होती जाती है ना, या फिर कई बार आपको चोट लग गई है, सेल डैमेज हो गई है, तो इन सभी को ख़त्म करने का काम कौन करता है, क्योंकि नई बन जाती है तो पहले वाली जो पुरानी और बेकार है या जो मर गई हैं सेल्स, उनको ख़त्म करने का काम करता है लाइसोसोम। समझ गए ना, साफ सफाई का काम करेगा कौन? लाइसोसोम। यहाँ पे मैं आपको थोड़ा सा बता देती हूँ कि लाइसोसोम यहाँ पर, ठीक है, ये जो आपको ग्रीन ग्रीन कलर से दिखाई दे रहे हैं डॉट डॉट से, ये आपके क्या है, ये आपके हैं लाइसोसोम। क्या है? लाइसोसोम है। डन। चलिए आगे हम चलते हैं सेंट्रोसोम। सेंट्रोसोम यानी कि आप इसे कहते हैं तारककाय। कल पता है क्या हुआ कि ना, मतलब बच्चों के कमेंट्स आ रहे थे कि ना मैम आपने क्लास लेनी बंद कर दी है क्या, अब आप क्लास नहीं लोगे। एक्चुअली पर, परसों क्या था कि कुछ टाइम नहीं मिला था और कल मैंने क्लास लेना <laughs> मैंने माइक क्यों नहीं किया और मैं कम से कम आधा पौना घंटा में ये भी करा दिया था इतना भी, और फिर मैंने देखा सामने, मैंने कहा ओहो माइक तो ऑन ही नहीं किया। फिर क्या होता है कि ना जब आप इतनी देर करवा देते हो ना और उसके बाद नेक्स्ट आपके सर की क्लास थी, तो फिर वो एक ना हिम्मत सी टूट जाती है। <laughs> फिर मुझे लगा कि नहीं अब मैं कल ही लूँगी, और आज फिर मॉर्निंग में थोड़ा सा बिजी थी तो बस इसलिए शाम को। तो आप टेंशन नहीं लें, आपका जो रीट का सिलेबस है ना वो मैं डेफिनेटली पूरा करवा दूंगी और बाद में हम लोग टेस्ट सीरीज़ भी लॉन्च करेंगे। टेस्ट सीरीज़ के माध्यम से भी मैं आपको आ, जो क्वेश्चन है, प्रैक्टिस है वो मैं करवाऊंगी, ठीक है। बस वही है, आप लोग थोड़ा सा सपोर्ट करें, क्लासेस में आएँ।
क्लासेस को लेने में ना, तैयार करने में बहुत ज़्यादा टाइम लगता है और जब आपकी तरफ से कुछ इतना रिस्पॉन्स नहीं आता है ना, तो फिर मन नहीं करता है क्लासेस लेने का कि टाइम भी लगाओ और कुछ पढ़ने वाले बच्चे हो ना जो पढ़ें देखें करें। अब आप लोग अगर ज़्यादा से ज़्यादा इसको शेयर करोगे, सब्सक्राइब करोगे, अपना फीडबैक जब हमें शेयर करोगे ना, तभी जो ये यूट्यूब है इसको सर्च इंजन में लेकर आएगा और ये ज़्यादा बच्चों तक पहुंच पाएगा। तो जो बच्चे भी देखते हैं सो प्लीज़ आप थोड़ा सपोर्ट करें और मतलब कि लाइक कर दिया करो, शेयर कर दिया करो और उसके साथ साथ में अपना फीडबैक ज़रूर शेयर किया करो। तो इससे क्या होगा कि ये जो वीडियोज़ हैं वो सर्च इंजन में जाएंगे और ज़्यादा बच्चों तक रीच बढ़ेगी। तो उससे क्या होगा कि मन मेरा भी करेगा कि मैं जल्दी से जल्दी आपका जो सिलेबस है वो कंप्लीट करवा दूँ। बस इतना सा काम कर दिया करो, ओके। चलिए अब हम बात करते हैं सेंट्रोसोम। सेंट्रोसोम यानी कि तारक काय, इसको खोज करने वाले कौन थे? अठारह सौ अट्ठासी में टी बोवेरी, याद रख लो, ठीक है, अदरवाइज चल जाएगा काम। कोशिका विभाजन में सहायक होते हैं। कोशिका विभाजन किसने बताया था? कोशिका विभाजन के बारे में कमेंट सेक्शन में बताना है। कोशिका विभाजन की संकल्पना किसने दी थी? अब कोशिका विभाजन कैसे होता है? जो पहले की ही कोशिकाएं हैं वही कोशिकाएं जब टूटती हैं तो दो अनदर कोशिकाएं ऐसे ही जब ये टूटेंगी तो दो अनदर, इस प्रकार से यहाँ पर सेल डिवीजन होता है, कोशिका विभाजन होता है। इसी से ही ना जब आपका कहीं पे चोट लग जाती है तो मरम्मत इसी तरीके से होती है। हाथ कट गया, कुछ कट गया, वहां पे फिर से दोबारा आ जाना, वो इसी किसकी वजह से होता है? कोशिका विभाजन की वजह से होता है। सेल डिवीजन नहीं होता तो वहां पर सेल्स दोबारा नई नई बनती और कुछ नहीं होता। जैसे कि हमारी जो ब्रेन की सेल्स है, न्यूरॉन है, उनमें सेल डिवीजन नहीं होता है। तो जैसे ही अगर आपके ब्रेन की सेल डेड हुई ना, इसका मतलब काम से गए आप, ठीक है, फिर आपका वो जो हिस्सा है वो काम नहीं कर पाएगा जहां की सेल्स डेड हो गई हैं। चलिए देखिएगा, तारकाय में यानी कि आपकी जो सेंट्रोसोम है स्पिंडल फाइबर का निर्माण होता है जो गुणसूत्र को विभाजित करता है, इसे ही कोशिका विभाजन कहा जाता है। ये जो तारकाय है ना सेंट्रोसोम, ये क्या करता है? कोशिका विभाजन के समय स्पिंडल फाइबर का निर्माण करेगा। ये स्पिंडल तंतु होते हैं, इनका निर्माण करता है और यही गुणसूत्र को काटने का काम करेंगे, उसको विभाजित करने का काम करते हैं। तो हम ये कह सकते हैं कि जो सेंट्रोसोम है ये कोशिका विभाजन में सहायता करते हैं और किसमें करते हैं? एनिमल में करते हैं। किसमें करेंगे? सिर्फ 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 जंतु कोशिका में ही पाए जाते हैं। इंपॉर्टेंट है, अक्सर एग्जाम में यहां से प्रश्न पूछा गया है। नेक्स्ट, ये जो आपको यहाँ पे स्ट्रक्चर दिखाई दे रहा है, आई होप आपको दिख रहा होगा, ये जो पिंक से कलर का यहाँ पर है इसे ही आप क्या कहते हैं? सेंट्रोसोम कहते हैं। ये ओनली प्रेजेंट कहाँ पे होते हैं? जंतु कोशिका, animal cell में ही ये केवल उपस्थित होते हैं। आगे चलते हैं एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम या अंतःप्रद्रव्यी जालिका। थोड़ा सा मैं आपको यहाँ पर पिक्चर दिखा देती हूँ। ये हमारा केंद्रक है और ये आपका उसके अंदर कोशिका केंद्रिका, और उसके बाहर ये आप जो ऐसे संरचना देख रहे हो ना, इसे ही आप कहते हैं अंतःप्रद्रव्यी जालिका। मैं इसको शॉर्ट में ना ई आर कहूँगी, मैं इसको शॉर्ट में ई आर कहूँगी, बार बार अंतःप्रद्रव्यी जालिका एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, थोड़े बड़े बड़े से नाम है, हम शॉर्ट में चलेंगे, ठीक है। अब ध्यान रखिएगा ये ना पूरा केंद्रक के ऊपर चारों तरफ ऐसे लिपटा हुआ होता है। अब केंद्रक के जो पास होगा ना वो तो कैसा होता है, खुरदरा होता है। वो कैसा होता है, रफ होता है। कैसा होगा, रफ होगा, ठीक है। और जो इधर प्लाज्मा झिल्ली के पास होगा वो कैसा होता है, स्मूथ होता है, यानी कि आप बोल सकते हैं वो कैसा होगा, चिकना होगा। डन। चलिए, तो आपको यहाँ पे ध्यान रखना है हम इसे खुरदरा क्यों कह रहे हैं, क्योंकि इसके ऊपर आपको जो ये डॉट डॉट दिखाई दे रहे हैं ना, ये डॉट डॉट क्या है, ये है राइबोसोम। ये क्या है, ये है राइबोसोम जो एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम के ऊपर उपस्थित होते हैं। इसी वजह से ये एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम या अंतःप्रद्रव्यी जालिका केंद्रक के पास वाली जो है वो होती है खुरदरी, और जैसे ही केंद्रक से दूर होगी तो कैसी हो जाएगी, चिकनी या स्मूथ हो जाएगी, क्योंकि उसके ऊपर क्या है, उसके ऊपर राइबोसोम ही नहीं है। चलिए इसको थोड़ा सा डिस्कस कर लेते हैं। केंद्रक और कोशिका झिल्ली के मध्य स्थित होता है, समझ लिया आपने। वहां पर खोज किसने की थी, कीथ पॉटर ने करी थी। किसके अंदर अनुपस्थित होता है, तो ध्यान रखिएगा ह्यूमन आरबीसी, मनुष्य के आरबीसी में नहीं होता है, बैक्टीरिया और ब्लू ग्रीन एल्गी में नहीं होता है, क्योंकि ये तो कैसे हैं, ये तो हैं आपके प्रोकैरियोटिक। ये आपकी कैसी कोशिकाएं हैं, ये है आपके प्रोकैरियोटिक। इसके अंदर तो आपका जो न्यूक्लियस है वो डेवलप ही नहीं होता है, तो इसके ऊपर आपका अंतःप्रद्रव्यी जालिका भी नहीं होगी। परंतु ध्यान रखिएगा ह्यूमन आरबीसी जो है ना, इसमें केंद्रक अनुपस्थित होता है, इसके अंदर जो न्यूक्लियस होता है वो एब्सेंट होता है, केंद्रक एब्सेंट होगा। अब केंद्रक एब्सेंट है तो उसके ऊपर आपके जो ईआर है वो भी नहीं होगी। समझ रहे हैं ना, बहुत सिंपल सा है, रट्टा मारने की तो ज़रूरत ही नहीं है। अगर आप क्लासेस में आ रहे हैं, अच्छे से समझ रहे हैं ना, तो गारंटी है कि आपको ये ऐसे ही याद हो जाएगा। बच्चे बोलते हैं मेरी क्लास में बहुत बार कि मैम जब हम आपकी क्लास लगाते हैं ना तो 90% तो हमें ऐसे ही याद हो जाता है, और जैसे हम घर पे हल्का सा रिवीजन करेंगे ना और हमें सारी चीज़ें याद हो जाती हैं। बच्चे बोलते हैं 3-4 साल तक मैंने अनअकैडमी पर पढ़ाया है, बच्चों के लगभग ऐसे ही फीडबैक आते हैं, और इवन जो यूट्यूब पे आते हैं वो बच्चे भी मुझे ऐसा ही फीडबैक देते हैं। तो अगर आपने क्लासेस अच्छे से लगा ली ना तो आपको काफ़ी सारी चीज़ें तो यहीं पे याद हो जाएंगी। ठीक है, देखिएगा दो टाइप के ये होती है राइबोसोम के आधार पर, क्योंकि कहीं कहीं पे राइबोसोम उपस्थित होता है और कहीं कहीं पर नहीं होता है। तो जो रफ ईआर है, खुरदरी एंडोप्लाज्मिक या खुरदरी अंतःप्रद्रव्यी जालिका, ये काम करती है प्रोटीन संश्लेषण का, क्योंकि इसके ऊपर क्या होते हैं, राइबोसोम होते हैं। इसके ऊपर क्या होते हैं, राइबोसोम होते हैं। और राइबोसोम का जो काम होता है वो प्रोटीन संश्लेषण का होता है। वो किसका होता है, प्रोटीन का निर्माण करने का काम होता है राइबोसोम का। एक चीज़ और नोट कर लीजिएगा, जो माइटोकॉन्ड्रिया करवाया था ना, माइटोकॉन्ड्रिया के पास खुद का राइबोसोम होता है, यानी कि वो उसके पास खुद की अपनी एनर्जी होती है, प्रोटीन का सिंथेसिस जो है वो राइबोसोम करता रहता है। ठीक है, ये चीज़ वहाँ पे थोड़ा सा ऐड ऑन कर लीजिएगा।
आगे चलते हैं स्मूथ ईआर यानी कि चिकनी अंत्यप्रद्रव्यी जालिका। ये अब चिकनी है और ये लिपिड का संश्लेषण करती है यानी कि वसा का निर्माण करती है। अब यहाँ से समझ आइएगा वसा जो है, वसा अब जैसे कि फैटी चीज़ें, घी वाली जो चीज़ें हैं वो कैसी होती है, चिकनी सी होती है, स्मूथ होती हैं। बस ऐसे से याद रख लीजिएगा कि अगर स्मूथ ईआर की बात कर रहे हैं तो वो लिपिड का संश्लेषण करेंगी और जो रफ ईआर है वो प्रोटीन का संश्लेषण करती हैं, क्योंकि इसके ऊपर आर रफ रफ से याद कर लीजिएगा राइबोसोम होते हैं और राइबोसोम का मेन काम क्या होता है, प्रोटीन संश्लेषण का ही होता है। अब बात करते हैं कि जो रफ ईआर है, खुरदरी जो अंतःप्रद्रव्यी जालिका है, खुरदरी अंतःप्रद्रव्यी जालिका जो है ये केंद्रक के पास होती है। ये किसके पास होती है? तो ये केंद्रक के नज़दीक होती है। अब केंद्रक के नज़दीक है तो ज़्यादा स्टेबल है, क्या है, ज़्यादा स्थायी होती है, ज़्यादा स्थायी होती है, ठीक है। उसके बाद में जो स्मूथ ईआर है ये प्लाज्मा मेम्ब्रेन यानी कि ये आपका प्लाज्मा झिल्ली के नज़दीक होती है। किसके नज़दीक? प्लाज्मा झिल्ली, या आप इसे कोशिका झिल्ली भी कह सकते हैं, के पास होती है। इसी वजह से ये आपका कम स्थायी होती है, ठीक है। राइबोसोम इसी के ऊपर ही स्थित होते हैं। राइबोसोम जो है ये आपके खुरदरी जो ईआर है उसी के ऊपर ही क्या होते हैं, स्थित होते हैं। बस ये कुछ बातें जो आपको यहाँ पर ध्यान रखने हैं। अब यहाँ पर मैंने आपको समझा ही दिया था। आगे हम लोग बात करते हैं राइबोसोम के बारे में। बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट है, छुटकू सा है बट इंपॉर्टेंट है। लोकेशन कहाँ पे है? तो ये आपका स्थित है अंत्यप्रद्रव्यी जालिका के के ऊपर स्थित होता है, और वो भी कैसा, खुरदरी। इसी वजह से आप बोल सकते हैं वो खुरदरी है। डिस्कवर किसने किया था, खोज किसने करी थी? तो ध्यान रखिएगा जीई पैलेट ने करी थी, इसी वजह से इनको पैलेट कण भी बोला जाता है। अगर हम संरचना की बात करते हैं तो किससे मिलकर बना होता है? तो ये आरएनए और प्रोटीन का बना होता है। पूछा जाता है राइबोसोम किसका बना होता है, तो आरएनए और प्रोटीन का बना होता है। किसको डिस्कवर किसने किया था? पैलेट ने किया था, इसी वजह से हम इसको पैलेट कण या पैलेट मॉलिक्यूल भी कहते हैं। लोकेशन कहाँ पे है? खुरदरी जो अंत्यप्रद्रव्यी जालिका है उसके ऊपर ये स्थित होता है। दो प्रकार का ये होता है, आप इसे दो प्रकार में क्लासिफाई कर सकते हैं, वर्गीकृत कर सकते हैं, सेवेंटी एस और एटी एस। एस का मतलब है सेडिमेंट, एक तरीके से ना ये इसको क्लासीफाई करने का ही एक तरीके से इसका नाम है। जो सेवेंटी एस है ये आपको मिलेगा बैक्टीरिया या बोल सकते हैं जो प्रोकैरियोटिक कोशिका है उसमें, और जो एटी एस होता है राइबोसोम ये आपको मिलता है जैसे कि पादप है, जंतु है, मनुष्य की कोशिकाएं, या फिर जो हमारी यूकैरियोटिक कोशिकाएं होती हैं उसमें आपको एटी एस प्रकार का राइबोसोम देखने को मिलेगा। सेवेंटी एस प्रोकैरियोटिक में मिलेगा और एटी एस जो है ये आपको यूकैरियोटिक में मिलेगा।
राइबोसोम को प्रोटीन की फैक्ट्री कहते हैं या इसे कोशिका का इंजन कहते हैं, क्योंकि राइबोसोम का जो मेन काम है ना वो क्या होता है, वो होता है प्रोटीन का निर्माण करना, प्रोटीन का संश्लेषण करना। अब प्रोटीन से क्या मिलेगा, कोशिका को एनर्जी मिलेगी और एनर्जी मिलेगी तो इसी वजह से हम इसको क्या बोलते हैं, कोशिका का इंजन क्या कहते हैं। ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है। आरएनए के साथ मिलकर प्रोटीन का संश्लेषण करता है और ये कोशिका का सबसे छोटा भाग है, कोशिका का सबसे छोटा भाग है। ध्यान रखिएगा जो ईआर है ना, ईआर इसको वेन्यू प्रोवाइड करवाता है, ईआर के ऊपर स्थित है, ईआर इसको जगह देता है कि राइबोसोम तुम यहाँ पर रहकर ना प्रोटीन बना सकते हो, ठीक है। और इसी वजह से इसे हम प्रोटीन का इंजन कहते हैं और इसी वजह से ये ईआर के ऊपर भी स्थित होता है और इसी वजह से वो ईआर खुरदरी भी होती है। आपस में रिलेट कर लो, ठीक है। तो ये कुछ चीज़ें आपको यहाँ पर ध्यान रखनी है। अभी दो बातें, दो तीन बातें जो हैं वो थोड़ी सी रह गई हैं, गोल्जिकाय वगैरह, वो मैं आपको कल के सेशन में करवाऊंगी। कल हम ये भी करके और जो भी रिमेनिंग है वो पोर्शन कर लेंगे और उसके बाद में आपके एमसीक्यूज़ करेंगे। तो इसी वजह से आप पहले और दूसरी सारी क्लासेस को अच्छे से देखिएगा ताकि आप उन क्वेश्चंस के आंसर्स को दे पाएँ, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में। अच्छा लगा तो लाइक और दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिएगा। चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा ताकि क्लासेस आपको उनका नोटिफिकेशन मिलता रहे और उसके साथ साथ में अपना फीडबैक ज़रूर शेयर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में। Take care.